मंत्री कुसुम महदेले द्वारा बच्चे को लात मारने के मामले ने तूल पकड़ लिया है जहाँ एक ओर सीम शुवरा सिंग चौहान और बीजेपी संगठन ने भी कुसुम महदेले से जवाब तलब किया है इन दोर में कांग्रिस ने विरूद प्रदर्शन करते हुए पशुपालन मंत्री कुसुम महदेले का पुतला जलाया और स्टीफे की मांग की कांग्रिस द्वारा पुतला देहन के दौरान एक बार फिर हाथसा होते होते बच गया जरा गौर से देखिए जैसे ही पुतले में आग लगाई वैसे ही पुतला बाबक पड़ा कांग्रिस के प्रदर्शन में ये पहली बार नहीं है जब ऐसी तस्वीर देखने को मिली हो इस से पहले भी इस तरहा की घटनाए सामने आ चुकी है कांग्रेस का कहना है कि भाषपा के मंतरी अपने ही घमन में चूर है वो किसी को कुछ नहीं समझते हैं उन्होंने मंतरी के स्तीफे की मांग की आज हमने मद्य प्रदेश की मंतरी कुसम मेदले का पुतला जलाया उनने कल एक परजू के दिन एक बच्चों को बच्चे पर अत्याचार करा था देश से लेके प्रदेश सक्के जितने भी बीजेपी के केबिनेट मंतरी विधायक और नेता है आने वाले दिनों में कॉंग्रेस उग्र अंदोलन की बात कर रही है प्यूरो रपोर्ट टी लाइब निउस